हेलो स्टूडेंट, आज हम लोग बात करेंगे television camera tube cross section view, मतलब किस तरह से एक Television Camera काम करता है। जो एक हमारे पास ऑब्जेक्ट होता है, उस ऑब्जेक्ट से जो इमेज बनेंगे उस इमेज को या उस पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट को स्क्रीन पर किस तरह प्रोजेक्ट करना होता है, स्क्रीन पर किस तरह वो डिस्प्ले होता है, इसके बारे में आज हम लोग समझेंगे, जानेंगे और देखेंगे कि किस तरह से एक पार्टिकुलर ऑब्जेक्ट जो एक ऑप्टिकल सिग्नल के रूप में यदि वो है तो उसे इलेक्ट्रिकल एनर्जी या इलेक्ट्रिकल सिग्नल में किस तरह से कन्वर्ट किया जाता है और इसे स्क्रीन पर प्रोजेक्ट किया जाता है। एक ऑब्जेक्ट है हमारे पास और उस ऑब्जेक्ट को हमें क्या करना है, टेलीवाइज्ड करना है, मतलब क्या उसे स्क्रीन पर प्रोजेक्ट करना है, उसे डिस्प्ले करना है। तो इसमें जो जो भी कंपोनेंट्स या जो जो इसके कैमरा ट्यूब जो एक होगा उसमें किस तरह से एक लेंस होते हैं और वो लेंस किस तरह से काम करता है। बेसिकली हमें ये पता होता है कि लेंस जो हम जानते हैं, एक यदि पर्टिकुलर लेंस हम कन्वेक्स लेंस की बात करें तो यदि कन्वेक्स लेंस हमारे पास है तो यदि ऑब्जेक्ट से यदि रे निकले तो वो उस लेंस पे फॉल होगा लाइट, और उस लेंस पर लाइट फॉल होने के बाद वो उससे जो रे निकलेंगे, एक तरह से हम बोल सकते हैं कि जो लेंस है वो फोकसिंग लेंस है, मतलब हमारे ऑब्जेक्ट से जो भी लाइट रे इमिट होगा वो उसे फोकस करेगा और ये लाइट एक तरह के कैमरा ट्यूब पर फॉल होगा और वो कैमरा ट्यूब जो हम स्क्रीन पर देख पा रहे हैं उस कैमरा ट्यूब का जो फ्रंट पार्ट है, ग्लास प्लेट जो डिस्प्ले हो रहा है आपके स्क्रीन पर, ग्लास प्लेट एक ट्रांसपेरेंट होता है जहां पर ये जो लाइट ऑब्जेक्ट से आ रही है और वो लेंस फोकसिंग लेंस को क्रॉस करते हुए वहां से फोकस करते हुए एक ग्लास प्लेट पे फॉल करता है और उस ग्लास प्लेट के बियॉन्ड जस्ट उसके साइड में कंडक्टिव कोटिंग होता है और कंडक्टिव कोटिंग बेसिकली वहाँ कंडक्शन होता है और उसके बाद एक फोटो कंडक्टिव सरफेस होते हैं जो बेसिकली हाई रेसिस्टेंस होता है। मतलब जब तक इस कंडक्टिंग जस्ट जब तक इस फोटो कंडक्टिंग सरफेस पर लाइट नहीं आए तब तक इसके रेसिस्टेंस बहुत हाई होंगे। यदि इस पर लाइट आते हैं, मतलब ऑब्जेक्ट का यदि लाइट इस पर फॉल करता है तो इसके रेसिस्टेंस कम हो जाते हैं। मतलब ये जो फोटो कंडक्टिव सरफेस है यहाँ पर रेसिस्टेंस का वेरिएशन होता है, रेसिस्टेंस वेरी होता है जिस तरह से लाइट के इंटेंसिटी होते हैं, मतलब लाइट के इंटेंसिटी के कारण यहाँ पर जो रेसिस्टेंस है वो वेरी होता है। तो इस तरह से हमारा सबसे पहला ऑब्जेक्ट जिसे मुझे मुझे प्रोजेक्ट करना है, फोकसिंग लेंथ, फिर ग्लास प्लेट, कंडक्टिव कोटिंग और फोटो कंडक्टिव सरफेस। अब हमारे पास एक कैथोड पॉइंट आप देख रहे हैं और उसमें इलेक्ट्रो गन होते हैं। इलेक्ट्रॉन गन्स बेसिकली क्या होगा, वहाँ से इलेक्ट्रॉन का बीम प्रोजेक्ट किया जाएगा जो, और वो इलेक्ट्रॉन के बीम जो होते हैं वो स्ट्राइक करेंगे हमारे फोटो कंडक्टिंग सरफेस पर, जहाँ से ऑब्जेक्ट का लाइट आया हुआ है, जहाँ से ऑब्जेक्ट हमें प्रोजेक्ट किया गया। और ये इलेक्ट्रॉन बीम हर एक जो ऑब्जेक्ट होंगे उसके हर एक एलिमेंट को वो एक तरह से ग्लो करेगा, मतलब वो चीज़ों को स्कैन करना शुरू करेगा। जो हमारे इलेक्ट्रॉन बीम कैथोड से आ रहे हैं वो जो भी ऑब्जेक्ट का रे हमारे ग्लास प्लेट पर फॉल होगा, फोटो कंडक्टिव सरफेस पर आएगा, वहाँ पर ये इलेक्ट्रॉन बीम हर एक पिक्चर एलिमेंट को वो स्कैन करना शुरू करेगा। और इस इलेक्ट्रॉन बीम में जो डिफ्लेक्शन होते हैं वो डिफ्लेक्शन बेसिकली कुछ इलेक्ट्रिकल और मैग्नेटिकल मैग्नेटिक फील्ड के कारण होता है। अब यहाँ पे देखिए एक तरह का कोटिंग होता है जो आप देख सकते हैं, यहाँ पर रेड कलर का जो कोटिंग किया गया है उसे magnetic deflection and focusing coil है। मतलब क्या, वो एक मैग्नेटिक डिफ्लेक्शन के लिए रखा गया है ताकि हमारा बीम, हमारा इलेक्ट्रॉन बीम डिफ्लेक्ट कर सके हॉरिजॉन्टली और वर्टिकली बोथ डायरेक्शन में। ठीक है, जिस तरह से हम लोग कोई नोट्स पढ़ते हैं, कोई बुक पढ़ते हैं, तो हम एक लाइन पढ़ते हैं, फिर नीचे आते हैं, एक लाइन पढ़ते हैं, फिर इस तरह से हम नीचे की ओर बढ़ते हैं। मतलब क्या, वहाँ पर किसी भी चीज़ को हम हॉरिजेंटली भी स्कैन कर रहे होते हैं और हम वर्टिकली भी नीचे जा रहे होते हैं। तो टॉप टू बॉटम आएंगे तो वर्टिकल स्कैन का आएगा और साथ ही साइमल्टेनियसली हॉरिजेंटल Scanning भी होता है। मतलब क्या, ये Scanning का प्रोसेस है जहां एक ऑब्जेक्ट को स्कैन किया जाता है वर्टिकली और हॉरिजॉन्टली। तो ये प्रक्रिया यहाँ पर Scanning का एक प्रोसेस आता है। हमारे जो भी ऑब्जेक्ट को डिस्प्ले किया जाएगा हमारे स्क्रीन पर, जो भी स्क्रीन है। तो इस तरह से Television Camera ट्यूब एक क्रॉस सेक्शन व्यू जो हम यहाँ आपको बता रहे हैं वो एक इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट है कि किस तरह से ऑब्जेक्ट को डिस्प्ले किया जाए स्क्रीन पर। तो यहाँ पे एक अहम रोल होता है इलेक्ट्रॉन गन, जो कैथोड पार्ट हमने बोला। अब जो भी ऑब्जेक्ट टेलीविज़न पर प्रोजेक्ट होगा और इलेक्ट्रॉन बीम के द्वारा वो स्कैन होगा, उसके बाद वहाँ से Scanning के बाद हमें पिक्चर दिखने चाहिए और वो इलेक्ट्रिकल फॉर्म में होता है और वो वीडियो सिग्नल आउटपुट जो आप देख पा रहे हैं, वीडियो सिग्नल आउटपुट, वहाँ से हमें वीडियो सिग्नल बेसिकली दिखेगा वो किस तरह के ऑब्जेक्ट थे और वो किस तरह के इमेजेस थे वो सब चीज़ हमें दिखेगा। अब बात करते हैं कि Scanning, जो इलेक्ट्रॉन गन है, जो जहाँ से कैथोड से जो इलेक्ट्रॉन गन निकला वो किस तरह से काम करता है, किस तरह से Scanning होते हैं पिक्चर के, उसके बारे में हम देखेंगे। तो बेसिकली यहाँ पर हम बता सकते हैं कि एक, एक स्क्रीन है जिसे हम रास्टर भी कहते हैं। ये रास्टर है मतलब कि एक कवरिंग पिक्चर एरिया है, ठीक है। और इसमें हाइट है, विड्थ है और एक बॉटम और एक टॉप। तो हाइट समझ रहे हैं आप, विड्थ भी चौड़ाई समझते हैं, बॉटम और टॉप ये इस तरह से है। तो मतलब जो ये रास्टर है, रास्टर बेसिकली है क्या, वो एक scan beam covering picture area है। जैसा कि आप नीचे पढ़ पा रहे हैं टाइटल इस डायग्राम के कि किस तरह से कोई भी इमेज यदि स्क्रीन पर इलेक्ट्रिकल फॉर्म में आता है तो इलेक्ट्रॉन बीम उसे किस तरह से उसे स्कैन करता है वो देखिए। सबसे पहले देखिए आप यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन बीम स्कैन हुआ, किसी भी पिक्चर का Scanning स्टार्ट है तो ये जो पहला लाइन आप देख रहे हैं इसे बोलते हैं ट्रेस। तो ये ट्रेसिंग करना शुरू होगा एक हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में, और हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में ट्रेस होने के बाद ये मतलब आप देख सकते हैं लेफ्ट से राइट की ओर ट्रेसिंग होना शुरू हुआ। इस तरह से नंबर ऑफ लाइन्स ये स्कैन होगा throughout from horizontally and vertically as well. अब फिर से जो डॉट डॉट लाइन दिख रहे हैं उसे हम रिट्रेस लाइन बोलते हैं। जो डार्क लाइन है उसे ट्रेस लाइन और जो डॉट डॉट लाइन है वो रिट्रेस लाइन। तो इस तरह से Scanning होता है हॉरिजॉन्टली और वही फिर नीचे आता है, रिट्रेस होता है, ट्रेस होते हैं, रिट्रेस होते हैं, ट्रेस रिट्रेस, इस तरह से करते करते वो क्या होते हैं हमारे बॉटम की ओर आता है। और फाइनल पूरे पिक्चर का, पूरे वीडियो का जो भी डिस्प्ले हमें करना है उसकी, उसका Scanning प्रोसेस यहाँ पर होता है। तो डॉट डॉट लाइन को रिट्रेस कहते हैं और जो डार्क लाइन है उसे ट्रेस कहते हैं। ट्रेस करना हुआ एक तरह से ट्रेसिंग होता है हर एक पिक्चर एलिमेंट का, जो भी पिक्चर हमें दिखेगा स्क्रीन पर तो उसके पहले ये ट्रेसिंग और रिट्रेसिंग का प्रोसेस होता है। तो ये पूरा का पूरा एक प्रक्रिया है एक तरह का Scanning का, जो हम बोल सकते हैं कि रास्टर मतलब पिक्चर एरिया जो हमारा स्क्रीन होता है वही है ये स्क्रीन पर किस तरह से रिट्रेस होता है पूरे के पूरे पिक्चर का। तो इसमें बहुत अहम रोल है कैथोड गन, जो कैथोड देखिए आप वहाँ से जो इलेक्ट्रॉन गन है उनका और लेंस का किस तरह से वो एक पूरा का पूरा सिस्टम, ये जो कहलाएगा कैमरा ट्यूब कहलाता है। इसी का आज हम, आज मैं डिस्कस, आज मैं कर रहा हूँ कि television camera tube cross section view के बारे में मैंने आपको बताया ये सारी बातें।